तो दोस्तों, जैसा कि आपने मेरी लास्ट वाली वीडियो में देखा था कि हुआ युहाओ का नेक्रोमांसर एक बार फिर से बाहर आ चुका था और बाहर निकलने के बाद जो उसने कांड किया है वह तो आपने देख ही लिया होगा। और अगर आपने अभी तक ये वाली नॉवल वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर से देखना। और अगर बात करूँ इस वाली वीडियो की तो इसमें आप देखने वाले हो श्रेक्स एकेडमी को ग्रेट टूर्नामेंट में, जिसमें हुआ युहाओ जो ग्रदा मचाएगा, आपको देखकर मजा आ जाएगा। तो बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ, जहां आपने देखा कि जिंग लाओ किंगडम का किंग लंबी लंबी फेंकते हुए कहता है, वो टीम जो हमेशा स्टेज पर डटकर खड़ी रहती है और जो सारे कॉन्टिनेंट में नंबर वन है, और साथ ही साथ वो इस चैंपियनशिप की काफी बड़ी दावेदार भी है, और वो है श्रेक्स एकेडमी। और हम सभी ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं आपकी परफॉर्मेंस को देखने के लिए। और जैसे ही श्रेक्स एकेडमी का जिक्र होता है, स्टेडियम श्रेक्स एकेडमी के नारों से गूंज उठता है और सभी लोग कह रहे होते हैं कि इस टूर्नामेंट का चैंपियन तो शायद श्रेक्स एकेडमी ही होगी। श्रेक्स एकेडमी तो सबसे बेस्ट है, हम सभी को तुम्हारे जीतने का इंतजार है। और इस नज़ारे को देख हुआ युहाओ और इसकी टीम के काफी तगड़े वाले होश उड़े हुए होते हैं, जबकि श्रेक्स एकेडमी की टीम को देख के बाकी टीम काफी घबरा जाती है और वह डरते हुए कहती है, ये तो दुनिया की सबसे जानी मानी टीम श्रेक्स एकेडमी है और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारा सामना उनसे ना हो। और इस तरफ वोंगडोंग और हुआ युहाओ के काफी तगड़े वाले होश उड़े हुए होते हैं और यह मन में कहता है, यह नज़ारा कितना अमेजिंग है, यहाँ पर सभी ही हमारे स्कूल का नाम ले रहे हैं और यह हमारे श्रेक्स एकेडमी की ग्लोरी है। और हुआ युहाओ को मास्टर जुआनजी की बात का मतलब समझ में आ जाता है, जो उन्होंने इससे पहले कहा था कि ग्लोरी और विक्ट्री तुम लोगों से ही बिलोंग करती है, क्योंकि हम सभी ही श्रेक्स एकेडमी है। बच्चों, स्कूल की ग्लोरी अब तुम पर ही है। जिस पर हुआ युहाओ मन ही मन कहता है, हम अपनी ग्लोरी के लिए जरूर प्रोटेस्ट करेंगे। और फिर पहला मैच शुरू करवाने के लिए कहा जाता है, जहां पर श्रेक्स एकेडमी के खिलाफ तियालिंग स्पिरिट स्कूल खड़ा है और इन दोनों ही टीम को बैटल के लिए तैयार हो जाने के लिए कह दिया जाता है। और वहीं दूसरी तरफ टीचर कहती है, बाकी का अब तुम पर ही है, मुझे तुम लोगों पर पूरा भरोसा है। जिस पर माँ जियाओटाओ कहती है, रिलैक्स करो, हमारी अपोनेंट्स काफी नर्वस है हमारा सामना करने के लिए, और जाकर अपने साहस और स्ट्रेंथ के जलवे दिखाओ। और फिर लिंग लुओचन भी इन सभी को बैटल के लिए गुड लक कहती है। और दाई योचन कहता है, ब्राइट के साथ जाना और सभी को जानने दो कि श्रेक्स एकेडमी कितनी ज्यादा स्ट्रांग है। इस मैच में ये सातों ही जान रहे होते हैं कि यह पीछे नहीं हट सकते हैं। और बेबे कहता है, सभी लोग सुनो, हमें इस बैटल को जितना ही होगा। जिस पर जियाओ जियाओ कहती है, हम पीछे नहीं हटेंगे। और जियांग ननन कहती है, हम काफी अच्छे तरीके से जीतेंगे। और जू संशी कहता है, हम वैसा ही परफॉर्म करेंगे जैसा कि श्रेक्स एकेडमी से उम्मीद किया गया है। इन सभी को सिर्फ एक ही चीज करने की जरूरत है और वो बैटल है।
और बेबे कहता है, हुआ युहाओ मैं इस चीज को तुम पर छोड़ता हूँ, जिस पर हुआ युहाओ कहता है, हाँ श्रेक्स एकेडमी निश्चित रूप से जीतेगी। जिसके बाद ये सातों एरिना में जाने लगते हैं और इन्हें जाटा देख टीचर थोड़े से परेशान होती है और तभी जिताओ इनसे कहती है, टीचर आप चिंता मत करिए, बस उन पर भरोसा रखिए। और अरेना के अंदर टाइंग लिंग एडवांस स्पिरिट स्कूल आ गई होती है, जिसके बाद इस कॉन्टिनेंट की नंबर वन टीम जो कि टूर्नामेंट की फेवरेट भी है वो श्रेक्स टीम इंटर करती है। और जैसे ही श्रेक्स टीम अरीना में इंटर करती है तो किंग भी काफी चौंक जाते हैं और यह कहते हैं, आखिर ये श्रेक्स एकेडमी क्या कर रही है, क्या वो अपनी स्ट्रेंथ को बचाने की कोशिश कर रहे हैं? और इनमें तो व्हाइट ड्यूक का बेटा दा योचन भी नहीं है। श्रेक्स एकेडमी की इस टीम को देख के कुछ पीपल कहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है, ये तो सिर्फ श्रेक्स एकेडमी की बैकअप टीम है, जबकि उनके अपोनेंट टीम अपने में फाइटर को भेज रहे हैं और ये तो एक नॉकआउट टूर्नामेंट है, तो क्या यह उनके लिए ठीक रहेगा? और ऑडियंस कहती है, टीम टाइंग लिंग का फॉर्मेशन 3211 का है, देखते हैं कि श्रेक्स एकेडमी का कौन सा बैटल फॉर्मेशन होने वाला है। और तभी सभी लोग सिर्फ एक ही बंदे को आगे बढ़ते हुए देखते हैं और अब फर्स्ट टीम बैटल शुरू होने वाली होती है, जहां पर दोनों ही तरफ के फाइटर सभी तरह के स्पिरिट वेपन्स को यूज कर सकते हैं। और जैसे ही मैच शुरू होता है तो सभी के बीच में से हुआ युहाओ आगे निकल के आता है। और जब सभी लोग श्रेक्स एकेडमी के सिर्फ एक ही पर्सन को आगे बढ़ के आते हुए देखते हैं तो ये सभी लोग चौंक जाते हैं। और वैसे तो हुआ युहाओ अंदर से काफी ज्यादा घबराई हुआ होता है, लेकिन ये काफी कूल और डेयरिंग बनते हुए आगे निकल के आता है। और हुआ युहाओ जैसे ही अपनी सेवन रेड कलर के सोल रिंग्स को रिलीज करता है तो इस वजह से पूरा अरेना रेड लाइट से कवर हो जाता है, जो कि किलिंग इंटेंट और गुस्से से भरा हुआ होता है। इधर इस नज़ारे को देखकर ऑडियंस के काफी तगड़े वाले रोंगटे खड़े हो जाते हैं और यह कहते हैं, ये तो सच में कितना ज्यादा डरावना मंजर है, हे भगवान, क्या ये सच में एक लाख इयर्स ओल्ड स्पिरिट रिंग्स हैं, जिस वजह से पूरा अरेना सदमे में खड़ा हो जाता है। और इस तरफ जब किंग एक सौ थाउजेंड के सेवन सोल रिंग को देखता है तो इसकी काफी तगड़ी वाले होश उड़ जाते हैं और यहाँ तक कि जज की भी बोलती बंद हो रखी होती है। और हुआ युहाओ कहता है, बेचारी यह छोटी चिड़िया। और फिर हुआ युहाओ अपने फेस पर अपने एक हाथ को रखते हुए कहता है, तुम लोग तो सच में काफी ज्यादा अनलकी थे जो तुम्हारा सामना श्रेक्स एकेडमी से हुआ, और अब मैं भी पीछे नहीं हटूंगा और ना ही कोई कसर छोड़ूंगा। और इतना कह के हुआ युहाओ अपनी उंगलियों के बीच में अपनी आंखें खोलता है तो यह सीन वाकई में देखने में काफी ज्यादा गजब का लगता है। इसकी आईज एकदम खून की तरह लाल हो गई होती है, इसमें से रेड कलर की लाइट निकल रही होती है। और इस सीन को देखकर हुआ युहाओ के सामने जो टीम होती है वो काफी ज्यादा डरने लगती है और यह सभी इतने ज्यादा डरे हुए होते हैं ये पीछे हटके एक साथ एक कोने में आ जाते हैं, क्योंकि इन लोगों को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा होता है ये लोग अब क्या करेंगे। और इस समय हुआ युहाओ बिना किसी के नोटिस किए अपनी फोर्थ स्पिरिट एबिलिटी को रिलीज करता है और हुआ युहाओ अपनी फोर्थ एबिलिटी को यूज करते हुए खुश होता है और यह मन में कहता है, बढ़िया, ऐसे ही एक दूसरे के करीब बने रहो। इस तरफ हुआ युहाओ अपने दुश्मनों के खराब मेंटल स्टेट का फायदा उठाता है और इनकी नजर में हुआ युहाओ के पास छह सोल रिंग्स है और यह अचानक से किसी भूत की तरह इनके आगे आ गया और यह पहले से ही डर के मारे काफी ज्यादा कांप रहे थे। इन लोगों के बीच में जो डिस्टेंस था वो भी गायब हो चुका था और ये लोग और भी ज्यादा डर जाते हैं, जिस वजह से यह सभी मेंबर्स अपने माइंड के लोएस्ट स्टेट में चले जाते हैं। और तभी अचानक से इस लम्हे में एक गोल्डन लाइट चीरते हुए बाहर निकल कर आती है और यह गोल्डन लाइट हुआ युहाओ और वोंगडोंग की स्पिरिट फ्यूजन से निकल के आई हुई होती है। इधर इस चीज को देखे टीचर भी चौंक गई होती है और यह मन में कहती है, इस स्पिरिट्यूशन की टाइमिंग एकदम परफेक्ट है। इस तरफ हम देखते हैं कि यह जो ब्राइट लाइट अपीयर हुई थी इसमें से एक काफी पावरफुल लाइट की फायर होती है और इस अटैक की चपेट में तियांग लिंग स्कूल के सारे फाइटर आ जाते हैं और इस नज़ारे को देख के सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं और कहते हैं, ये इतना ज्यादा ब्राइट क्या था? अरे वहां तो देखो बैटल अरेना के अंदर गोल जैसा चमकने वाला निशान, और देखो तो टाइंग लिंग स्कूल के फाइव मेंबर्स गोल्डन स्टैचू में बदल गए हैं। और इस तरफ हम देखते हैं कि टाइंग लिंग स्कूल की एक मेंबर बच गई थी जो कि काफी ज्यादा घबराई भी थी और यह इसलिए बच पाई थी क्योंकि इसने अपने आप को सोल स्पिरिट डिफेंस वेपन से प्रोटेक्ट कर लिया था। और जैसे इसका ध्यान वोंगडोंग के ऊपर जाता है तो ये हैरान हो जाती है और यह हैरान परेशान होते हुए मन में कहती है, इस हुआ युहाओ के साथ एक और सिक्स स्पिरिट रिंग वाला लड़का आ गया जो कि एक स्पिरिट किंग है। और ये काफी ज्यादा डरते घबराते हुए कहती है, हे भगवान, अब हम क्या करें, आखिर हम इसे फाइट कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर मैं और नहीं रह सकता हूँ, प्लीज मुझे आंखें कोई बचाव। और तभी हुआ युहाओ रेफरी की तरफ देखते हुए कहता है, ये पहले ही खत्म हो चुका है। और इस तरफ हुआ युहाओ को देखकर रेफरी भी डरा हुआ होता है। तो दोस्तों इसी के साथ आज का ये पार्ट खत्म करते हैं। और हाँ, इस वीडियो का लाइक एम टारगेट है 2000 लाइक्स का, तो प्लीज पूरा करवा देना और कमेंट में नेक्स्ट पार्ट जरूर लिखना। Okay, bye bye, take care.